तो क्या आपके भी चेहरे पर बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है? ड्राइनेस के कारण आपके चेहरे का जो ग्लो है वो चला गया है। विंटर में ऑलमोस्ट सभी को ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। धूप में बैठते हैं, चाहे धूप में बैठो या ना बैठो, पानी का लेवल हमारी बॉडी में कम हो जाता है और जिसकी वजह से हमारी स्किन पर काफी ड्राइनेस आ जाती है। ड्राइनेस के कारण बिल्कुल ग्लो चला जाता है, चेहरे में बिल्कुल भी चमक नहीं रहती है। तो उसी के लिए बहुत अच्छी और बहुत आसान सी रेमेडी लेकर आई हूँ जो सभी के लिए काफी यूजफुल होने वाली है। तो सभी को जरूर फॉलो करना चाहिए, काफी अच्छी है ये रेमेडी। तो वीडियो में आपको कंटिन्यू रहना है कि हम इसमें क्या-क्या सामान ऐड करने वाले हैं। जो हम इसमें यूज करेंगे वो सभी तीनों चीजें हमारे घर में मोस्टली सभी के घर में अवेलेबल होती है। तो वीडियो में रहना है आपको कंटिन्यू कि हम इसमें क्या ऐड करने वाले हैं।
यहाँ सबसे पहले हम यूज़ करने वाले हैं कच्चे दूध का। कच्चे दूध में होता है लैक्टिक एसिड जो आपके चेहरे पर एक वाइटनिंग प्रॉपर्टीज़ लाने का काम करता है। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये एलोवेरा जेल। आपको सिर्फ यहाँ मार्केट वाला ही यूज़ करना है। यहाँ वन टेबल स्पून आपको एलोवेरा जेल यूज़ करना है, आपकी स्किन पर ग्लो लाने का काम करेगा। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे विटामिन ई का कैप्सूल जो आपको ईजिली मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। और इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। विटामिन ई का क्या काम होता है, आपकी एंटी एजिंग रिंकल्स जो होते हैं उसे रिमूव करने का काम करेगा और काफ़ी अच्छा ग्लो लाता है आपके चेहरे पर। इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है और एक मतलब सीरम फॉर्म एक लिक्विड सा बन जाएगा और इसे अपने पूरे चेहरे पर अप्लाई करना है। और इसको अप्लाई करने का तरीका भी आपको देखना है कि इसे हम कैसे अप्लाई करेंगे। इन तीनों को अच्छे से मिक्स कर कर ये बिल्कुल रेडी हो गया है।
यहाँ हमने ये कच्चे दूध, एलोवेरा जेल और विटामिन ई के कैप्सूल से हमने एक मिक्सचर तैयार किया है, एक सीरम बोल सकते हैं। ड्राइनेस को काफी हद तक ये ठीक करता है और आपके चेहरे पर एक ग्लो लाने का काम करता है। तो ये आपको कॉटन की हेल्प से अपने पूरे फेस पर अप्लाई करना है। एक कॉटन डिप करनी है और इसे स्क्वीज करके अपने पूरे चेहरे की इससे मसाज करनी है, ठीक है। इस रेमेडी को आप डेली अप्लाई कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। कोई इससे आपको मतलब आपकी स्किन पर कोई इश्यू नहीं होने वाला है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इवन ये आपको काफी अच्छे बेनिफिट्स देगा क्योंकि हमने इसमें यूज किया है कच्चा दूध यानी रॉ मिल्क। आपको पता है कि कच्चे दूध के कितने बेनिफिट्स होते हैं। और जो हमने इसमें सेकंड यूज किया है aloe vera gel. Aloe vera gel आपकी स्किन पर एक ग्लो लाने का काम करता है। विटामिन ई कैप्सूल जो है आपकी स्किन इश्यूज को लाइक रिंकल्स को रिमूव करता है। जैसे ही आप इसकी मसाज करेंगे अपने चेहरे पर, आपको जो एंटी एजिंग साइंस आपके चेहरे पर टाइम से पहले आ रहे हैं उसे काफी हद तक ये रिड्यूस करेगा। आपके चेहरा एक स्किन जो है ना वो काफी टाइट हो जाती है विटामिन ई कैप्सूल को यूज करने से। अगर आप ये होम रेमेडीज ट्राई करेंगे, यूज करेंगे अपने डेली skin care रूटीन में, अगर आप होम रेमेडीज को ऐड करेंगे तो मुझे तो लगता है कि आपको पार्लर जाकर महंगे महंगे ट्रीटमेंट कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्योंकि मैं खुद भी नहीं कराती हूँ ये सब, क्योंकि मैं मोस्टली मेरा जो skin care रूटीन है वो होम रेमेडीज से ही होता है।
तो मेरी स्किन पर ऐसा कोई इशू नहीं है टचवुड कि मुझे पार्लर जाकर महंगे महंगे फेशियल्स कराने पड़े, महंगे महंगे ट्रीटमेंट लेने पड़े, ठीक है। तो मैं अपने skin care रूटीन में सिर्फ होम रेमेडीज ट्राई करती हूँ और आप मेरी स्किन पर देख सकते हैं कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, कोई दाग धब्बे झुर्रियाँ झाइयाँ नहीं है। तो सिर्फ ये होम रेमेडीज का ही कमाल है। तो आपको भी मैं यही सजेस्ट करूंगी कि आप मार्केट के केमिकल वाले प्रोडक्ट से बचो, होम रेमेडीज ट्राई करो। आपको थोड़ा पेशेंस रखना होता है, होम रेमेडीज में क्या होता है कि आपको थोड़ा पेशेंस रखना होता है, बट जो आपको इसके रिजल्ट है वो बहुत अच्छे मिलते हैं। तो इस तरीके से आपको अपने पूरे चेहरे पर इसे अप्लाई करना है और डेली अप्लाई करना है। और सबसे पहले आपकी स्किन पर कोई मेकअप नहीं होना चाहिए, कुछ भी चीज़ अप्लाई करो तो आपकी स्किन पर मेकअप ना हो, then apply करो। इस टाइम मेरे फेस पर कोई मेकअप नहीं है, लिपस्टिक के अलावा कुछ भी मैंने अपने चेहरे पर अप्लाई नहीं किया हुआ है। और जब भी आपको अप्लाई करना है आपको इसे फ्रेश बनाना है, क्योंकि इसमें कच्चा दूध है। कच्चा दूध अगर आप ऐसी कोई रेमेडी बनाकर रखोगे तो वो खराब हो जाएगा, ठीक है। तो आपको जब भी आपको लगता है कि आपने अपने फेस की क्लीन अप करना है तो इसको फ्रेश बनाओ और फ्रेश अप्लाई करो। अगर आप इसे नाइट में अप्लाई करते हैं तो रात को आप इसे एज it is छोड़कर सो सकते हैं, सुबह नॉर्मल पानी से अपना चेहरा वॉश कर लीजिए। अगर आप दिन में अप्लाई कर रहे हैं तो इस तरीके से पूरे चेहरे का क्लीन अप करने के बाद आप पाँच से दस मिनट के लिए इसे अपने चेहरे पर एज it is लगा रहने दीजिए और नॉर्मल पानी से अपना चेहरा वॉश कर लीजिए। तो आप देखना हफ्ते में ही, एक हफ्ते में आपके चेहरे की जो ड्राइनेस है वो ठीक हो जाएगी, आपके चेहरे पर एक ग्लो आएगा, काफी जो रिंकल्स आपके चेहरे पर आने लग गए थे वो भी काफी हद तक रिड्यूस होने लगेंगे। तो बहुत अच्छी और बहुत आसान सी रेमेडी है। सो I hope आपको ये वीडियो काफी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में देखिए बेल आइकन को जरूर क्लिक किया करो ताकि न्यू वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंच सके। So bye.